ये है आइसक्रीम Barfi का मटेरियल। अब ये क्या है वो आगे आपको मालूम पड़ जाएगा, लेकिन इसी तरह से परफेक्ट आपको रेसिपी बनानी है। और ये आइसक्रीम Barfi है तो खाने में बहुत ही लाजवाब इसका यूनिक टेस्ट है, यानी कि नया टेस्ट मिलेगा। ये देखिए बहुत ही परफेक्ट हमारे पीस है। तो आगे हम आपको रेसिपी में बताएंगे, चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। ये हमने लिया है 750 ग्राम white chocolate, जो आपको जहाँ से आप बेकरी का सामान खरीदते हैं या मिठाई की का सामान खरीदते हैं, या आपको ऑनलाइन भी ये मिल जाएगा, फ्लिपकार्ट या अमेज़न पे भी मिल जाएगा। White chocolate compound है ये। तो ये 750 ग्राम हमने लिया है, इसको तोड़ लेंगे अच्छे से। और मुझे सर्दी हो गया है ना, तो उसकी वजह से थोड़ा आवाज़ चेंजेस हो गया है, फिर भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो ज़रूर अपलोड कर रहा हूँ। तो ये कढ़ाई में हमने पानी डाला है और ये घेरा रखा है, इसके अंदर हम एक छोटी कढ़ाई और रखेंगे। आप चाहें तो घर पे अगर आपको बनाना है तो जिस तरह से आप इडली वगैरह बनाते हैं तो थोड़े पानी में दूसरा भगोना रख के एक बड़े भगोने में पानी लें, उसके बाद एक छोटा तपेला रख के इसको ऐसे बना सकते हैं। और ये 600 ग्राम हमने जेली लिया है, ये भी आपको मिल जाएगी मार्केट में, ऑनलाइन भी आप इसको मंगा सकते हैं फ्लिपकार्ट या अमेज़न पे। इसको थोड़ा अलग-अलग कर लेंगे और बड़े पीस होंगे तो बारीक बारीक हो जाएंगे, यानी कि छोटे-छोटे हो जाएंगे। और सर्दी की वजह से आवाज़ काफ़ी चेंज हो गया है मेरा। ये देखिए जेली हमारी कंप्लीट हो चुकी है। चॉकलेट को हमने पहले से ही तैयार कर लिया था। अब ये एक चौकी में हमने यानी कि ट्रे में नीचे desi ghee लगाया है, आप चाहें तो ऑयल भी लगा सकते हैं खाने वाला। और इस पर हम वाटर पेपर लगा देंगे और अच्छे से मालिश कर देंगे ताकि चौकी का घी बटर पेपर पे आ जाए। ये कंप्लीट हो गया। ये देखिए इसके अंदर हमने एक और कढ़ाई नीचे है और ये हमने डाला है 100 gram desi ghee और उसके बाद डाल दिया हमने ये चॉकलेट compound. गैस हमने ऑन कर दिया है ना, तो पानी जैसे गर्म होगा तो ये हमारी कढ़ाई भी गर्म होगी। आप इसको गैस पे नहीं कर सकते हैं, गैस पे आप करेंगे तो ये चॉकलेट हमारा जल जाएगा। आप इसी तरह से घर पे भी बना सकते हैं कि एक बड़े बर्तन में पानी लें और फिर एक उसमें छोटा बर्तन रखें और उसमें आप चॉकलेट डाल के गर्म पानी की भाप से इसको पिघला सकते हैं।
तो इसको पिघलने में थोड़ा टाइम तो लगेगा, लेकिन फिर भी जल्दी पिघल जाएगी। और ये खाने में काफ़ी स्वादिष्ट लगेगी और ख़ासकर बच्चे इसको बहुत ज़्यादा खाएंगे, उनको काफ़ी पसंद आएगी। और इसमें कोई दिक्कत भी नहीं क्योंकि चॉकलेट है और जेली है। ये देखिए इस तरह से धीरे धीरे हमारा ये चॉकलेट पतला हो गया, लेकिन अभी अच्छी तरह से इसके अंदर जो रोली है वो अच्छी तरह से मिक्स नहीं हुई अभी, तो और इसे चलाते रहेंगे। ये देखिए इतना पतला होना चाहिए ये। अब इसकी सभी रोली फूट चुकी हैं और आप लोगों के रिकमेंडेशन के हिसाब से हम फिर भी कम क्वांटिटी में आपको रेसिपी बना के बताते हैं। वैसे हमारी मार्जिन ज़्यादा रहती है, यानी कि ज़्यादा क्वालिटी में हम रेसिपी बनाते हैं, लेकिन आप लोगों के लिए कम क्वालिटी में रेसिपी बनाते हैं। ये देखिए अभी ये परफेक्ट हो चुका है, तो इसमें हम जेली ऐड कर देंगे। आप सोच रहे हैं नीचे अभी गैस ऑन ही है, है ना, तो जेली डालने के बाद आप गैस को ऑफ कर दें तो पानी उबलना बंद हो जाएगा। अब इसको हमें पिघलाने की ज़रूरत नहीं है, ये काफ़ी अच्छी तरीके से पिघल गया, यानी कि अच्छे से लिक्विड बन गया है इसका। और इसे अच्छे से मिक्स करें, हल्का सा इलायची पाउडर डालें, यानी कि पिसी हुई इलायची। ये देखिए अब इसे हम चौकी में डाल देंगे, अच्छे से इसकी फिनिशिंग करेंगे। तो प्लीज़ दोस्तों, मुझे भी आप लोगों की काफ़ी सपोर्ट की ज़रूरत है अभी, और आप लोगों से जो प्यार मिल रहा है वो भी बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा है, तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप लोग ऐसे ही हमारे चैनल पे बने रहें और प्लीज़ हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों के पास जानकारी पहुंचे और ज़्यादा से लोग सीख सकें। हम आपके लिए हमेशा नई नई रेसिपी लाते रहेंगे। अब इसको दो घंटे के बाद हमें कटिंग करना है, ज़्यादा नहीं आपको रखना है। अगर आप ज़्यादा रखेंगे तो इसकी कटिंग नहीं होगी। ये देखिए हमारा बटर पेपर निकल चुका है बहुत ही आसानी से।
हम्म। गरम।
इसके हम पीस कर लेंगे।
બાબા શરૂ કરો.
पीस आपको जैसा करना है वैसा कर सकते हैं, स्क्वायर में भी कर सकते हैं। ये वीडियो स्किप हो गया था, लेकिन साइड वाली कटिंग आपको पूरी दिखेगी। कटिंग बहुत ही अच्छे से होगी, आसानी से। आप लोगों को ऐसा लगेगा कि कुछ वीडियो स्किप तो गलती से हो जाता है, क्योंकि हम मोबाइल से बनाते हैं तो कभी-कभी मोबाइल बंद रह जाता है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से इसकी कटिंग हो रही है और ये खाने में काफ़ी अच्छी लगती है, क्योंकि वाइट चॉकलेट है और इसमें जेली है, तो आइसक्रीम जैसा ही आपको टेस्ट आएगा और देसी घी भी है। तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। ऐसी ही हम इंटरेस्ट रेसिपी आपके लिए हमेशा लाते रहेंगे। अब देखिए इसकी पीस, ये इसकी पीस है, आप कहीं से भी देख सकते हैं, सब में फिनिशिंग है। और ये देखिए जेली भी चमक रही है, कटिंग भी बहुत अच्छे से हुई है, दिखने में भी बहुत अट्रैक्टिव लगती है और खाने में भी बहुत ही इसका टेस्ट अच्छा है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और बनाने के बाद मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपकी आइसक्रीम Barfi कैसी बनी। गए रविवार को मैं आप लोगों के लिए मैसूर पाक की लाइव रेसिपी बनाने वाला था, लेकिन मेरी तबीयत ख़राब होने की वजह से मैं नहीं बना पाया, तो उसके लिए सॉरी। और ये नेक्स्ट रविवार को मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा लाइव मैसूर पाक। तो आप ज़रूर आइए संडे को साढ़े चार बजे लाइव मैसूर पाक मैं आपको सिखाऊंगा किस तरह से डालते हैं, तो उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। साढ़े चार बजे संडे को। ये देखिए फटाफट हम लगा देंगे।
ये देखिए आइसक्रीम Barfi कंप्लीट हो गई है। इसको आप तोड़ के भी देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा है, इसका टेस्ट आएगा। और ये कड़क भी नहीं है ज़्यादा, स्मूथ है। तो पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप खासकर अपना ध्यान रखें, ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान रखें।